अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका राना जवाद अहमद फिर से हाज़िर हूँ आज एक नई वीडियो में। आज हम जिस लैपटॉप का रिव्यू करने वाले हैं, जिसकी प्राइस के बारे में बात करने वाले हैं, जिसके आज हम छोटे छोटे Command से आपको बताएंगे कि लैपटॉप को चेक किया जाए कैसे किया जाता है, Battery Health कैसे चेक होती है, इस पर हम ओवरक्लॉकिंग कैसे चेक कर सकते हैं, प्रोसेसर की कितने गीगाहर्ट्ज़ है, कितने गीगाहर्ट्ज़ तक जा सकता है, रैम इसमें एक लगी है, दो लगी हुई हैं, आठ जी बी है तो चार चार की दो तो नहीं कहीं लगी हुई, क्योंकि इसमें दो स्लॉट्स होती हैं रैम की। तो आज हम इसके अबाउट बात करने वाले हैं और इसमें हम गेम भी चेक करेंगे कि गेम इस पर कैसी रन होती है। जी टी ए फाइव पे टेस्ट करके देखेंगे इसको। तो अगर आप हमारी वीडियो पे न्यू हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि लोग इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो सबसे पहले हम वीडियो में इसको देख लेते हैं, लैपटॉप की लुक को देख लेते हैं। इस बार इस टाइम जो हमारे पास लैपटॉप वो msi का गेमिंग मॉडल इस टाइम हमारे पास मौजूद है। स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो कोर आई सेवन में सेवन्थ जनरेशन मिलता है, रैम इसमें सिक्सटीन जी बी है और ग्राफिक कार्ड इसमें Nvidia G T X thousand seventy D design के साथ हमें ये मिलता है, एट जी बी मेमोरी में मिलता है। और इसमें हम पोर्ट्स देख लेते हैं इस टाइम कौन कौन सी हैं। यहाँ पे ये लोगो में एम एस का, msi का मिल जाता है और ये बड़ी प्यारी ये जो है गेमिंग लुक ये दे रहा है। तो ये एल ई डी लाइट है, ये लाइट लैपटॉप ऑन करने पे ऑन हो जाती है। स्टील बॉडी में हमें ये चीज़ मिल जाती है। तो यहाँ पे हमें ऑन का ऑन ऑफ का बटन इस साइड पे मिलता है, साथ यूएसबी पोर्ट है और सी टाइप मिल जाती है, एच डी एम आई हमारे पास और डी पोर्ट और विद चार्जर। एक हीट सिंक हमें यहाँ पे मिल रहा है, एट हीट सिंक हमें यहाँ मिल रहा है, एक हमें यहाँ मिल रहा है, ठीक है जी, और एक हमें यहाँ मिल रहा है। तो ये चार फैंस के साथ ये लैपटॉप जो है डिज़ाइन किया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं, ये देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये बड़ा खूबसूरत और स्लिम लैपटॉप है। वेट इसका है one point nine K G, metal body में है सारा। और इस साइड पे देखें तो हमें कौन कौन सी पोर्ट मिल जाती हैं। इस टाइम अर्थनेट है, साथ हमें माइक्रो एस डी कार्ड का ऑप्शन है और थ्री यू एस बी पोर्ट्स हैं और सब सुपर फास्ट में है, सब ब्लू पोर्ट्स में मिल जाती हैं three point zero, three point one में। और हमें दो कनेक्टर मिल जाते हैं, एक हमें ऑडियो का और एक हमें माइक का। चलिए जी लैपटॉप ओपन करते हैं। लैपटॉप के नीचे से भी आपको दिखा दूं नीचे क्या क्या चीज़ें मेंशन है। यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसका मॉडल नंबर मिल जाता है, विंडो प्रो एक लोगो मिल जाता है, एनवीडिया का मिल जाता है, एच डी एम आई के साथ हमें मिल जाता है, msi की थोड़ी सी ये सपोर्ट अगर आप इनसे कुछ पूछना चाहते हैं तो यहाँ पे भी हमें ये चीज़ मिल जाती है।
यहाँ पे हमें इसका मॉडल नंबर मिल जाता है, नोटबुक मॉडल नंबर सारा। और यहाँ पे देखें तो इस टाइम जो इसकी स्पेसिफिकेशन है आई सेवन सेवन्थ, बत्तीस जी बी, एस डी डी पाँच सौ बारह, S S D one T B, ठीक है जी। और ये देख सकते हैं ये फ़ैन है इसका, एक एक इसका ये फ़ैन लगा हुआ है, एक इसका ये फ़ैन है, एक ये फ़ैन है। चार फैंस में हमें ये चीज़ मिल जाती है। और जो ये स्टील में है, लेकिन स्टील में इसको कूल कर कूल रखने के लिए ये सारा इस सब ये लेदर लगा हुआ है इसके नीचे, जो इसको गर्म नहीं होने देता। यहाँ पे स्पीकर्स मिल जाते हैं, दो ये हैं, दो ये, और स्पीकर्स हमें अंदर वाली साइड पे भी मिल जाते हैं। अच्छा जी, इसको हम ज़रा खोल के देख लेते हैं। और ये वन हैंड पे ही इसको हम आराम से खोल सकते हैं। तो ये इसमें हमारे पास लैपटॉप की लुक है। काफ़ी प्यारा लैपटॉप MSI का डिज़ाइन किया गया है। और यहाँ पे इंडिकेटेड लाइट्स देखी जाए तो कौन कौन सी दी गई हैं इसमें। अगर आप स्लीप पे लेके जाते हैं, CPU की है और ब्लूटूथ की मिल जाती है, वाईफाई की मिल जाती है, प्लस बैटरी की भी मिल जाती है। अच्छा जी, अब यहाँ पे लोगो में जो मिल रहा है आई सेवन सेवन जनरेशन का भी मिल रहा है। बॉडी और कीबोर्ड इसका है, यहाँ पे लिखा रहा है कीबोर्ड बाय स्टील सीरीज़। और कीज़ देखी जाए तो ये RGB Machinical Keyboard हमें मिलता है इसका। यहाँ पे MSI का लोगो मिल जाता है। और ये जो कैमरे का ये दिया गया है, ये भी काफ़ी यूनिक और अच्छा दिया गया है। जहाँ से हम लैपटॉप को ऑन करते हैं, हाँ, तो ये लाइट्स इसकी चेक कर सकते हैं, RGB लाइट्स हैं। रेड स्टार्टिंग पे रेड है इसकी जो डिफ़ॉल्ट लाइट है। जैसे ही लैपटॉप ऑन होगा तो ये लाइट्स इसकी चेंज हो जाएंगी। देखें ये खुद ब खुद चेंज होना शुरू हो जाएंगी। जो सेटिंग करके रखी हुई है उस टाइप की लाइट्स इसकी चलेंगी। तो ये सिस्टम ऑन हो गया। अच्छा जी, अब ये देखें जी, हम यहाँ से इसको पहले मुकम्मल इसकी डिटेल चेक करते हैं। वो हम सर्च में लिखेंगे Dxdiag। तो यहाँ पे सारी इसकी स्पेसिफिकेशन आ जाएगी, मॉडल नंबर कंप्लीट क्या है और प्रोसेसर कौन सा है, बायोस, मेमोरी, हर चीज़ जो है यहाँ पे हमें करंट टाइम, कंप्यूटर, हर चीज़ मिल जाती है। तो ये इसका मॉडल नंबर है G S sixty three V R seven R G. और MSI का ये मॉडल हमें कंप्लीट यहाँ पे मिल जाता है। आई सेवन में सेवन जनरेशन है, एच क्यू प्रोसेसर में एट सी पी यू के साथ टू पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ हमें मिल जाते हैं, सिक्सटीन जी बी रैम मिल जाती है। नेक्स्ट पे आते हैं तो जो इसका इंटेल का ग्राफिक कार्ड है वो बता रहा है सिक्स थर्टी लगा हुआ है, तो ये शेयर्ड होके एट जी बी में हमें मिल रहा है। फीचर लेवल इसका है ट्वेल्व पॉइंट वन। अगर डिस्प्ले टू पे आते हैं, जो एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड है वो G T X thousand seventy with max Q design, eight G B display memory V RAM आप अगर देखें तो एट जी बी में हमें ये मिल रही है और ये भी ट्वेल्व पॉइंट वन में आ जाती है। तो नेक्स्ट पे अगर हम साउंड इसके देखें, दो दो नीचे भी साउंड था और इसके ऊपर भी साउंड है, तो दो साउंड वन भी आ रहा है, साउंड टू भी आ रहा है, ठीक है जी। ये साउंड टू दोनों हाई डेफिनेशंस ऑडियो डिवाइसेस हैं और तीसरा भी साउंड दे रहा है। और इनपुट में हमें मिल जाते हैं माउस, कीबोर्ड और इस तरह के जो बटन्स वगैरह होते हैं ये सारे। अगर कोई इशू हो, कोई ड्राइवर ना हो तो यहाँ पे नोट वो ऐड कर देता है।
अच्छा जी, इसके बाद हम जो है इसका ग्राफिक कार्ड देखते हैं कंट्रोल पैनल एनवीडिया में जाके। तो यहाँ पे ये हमारे पास आ गया, यहाँ से हम कॉन्फ़िगरेशन और ये खोल लेते हैं। ये देखें जी, यहाँ पे भी आपको ये ग्राफिक कार्ड बता रहा है, एच डी एम आई से भी आप यूज़ कर सकते हैं और डिस्प्ले पोर्ट से भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं इस टाइम जो करंट डिस्प्ले चल रहा है वो थ्री सिक्सटी थ्री थर्टी चल रहा है एच डी ग्राफिक्स का। तो यहाँ से आप सिलेक्ट प्रोसेसर कर सकते हैं भी कौन सा चले इस टाइम। तो रिकमेंडेड में ऑटो ही है, अगर आप कोई हाई हैवी चीज़ चलाएंगे तो एनवीडिया पे चला जाएगा, अगर आप लो वोल्टेज पे कोई चीज़ चलाते हैं तो वो सी पी पे चला जाता है। और दूसरा मैंने आपको बैटरी और इसके मॉडल को चेक करने का बताया था तरीका, वो सी एम डी में आपने Command लिखनी थी, वो डिस्क्रिप्शन में भी ऐड होगी। तो ये आपने Command लिखनी है, powercfg space batteryreport. तो ये आपको जो पाथ देगा आपने उस पाथ में चले जाना है। वो पाथ में बता रहा है कि जी आपने दिस पीसी में आना है, दिस पीसी में, सी में, यूज़र में, यहाँ पे सबसे लास्ट में बैटरी रिपोर्ट पड़ी है। हाँ जी, यहाँ से आप देख सकते हैं पहले पूरा मॉडल नंबर बता रहा है, micro star international private limited ये मॉडल है इसका पूरा, msi, ये है माइक्रो स्टार इंटरनेशनल जो इसकी कंप्लीट एब्रिविएशंस है। ठीक है जी, आगे मॉडल नंबर भी बता रहा है और साथ ये बैटरी डिज़ाइन बता रहा है। देखिए आप नेम इसका देख सकते हैं, मैन्युफैक्चर msi की ओरिजिनल ही है, लिथियम बैटरी है, डिज़ाइन कैपेसिटी चौंसठ हज़ार की थी और इस टाइम जो रहेगी वो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड है। तो बैटरी यूज़ के हिसाब से बहुत अच्छी पड़ी हुई है, टाइमिंग बहुत अच्छी होगी। तो यहाँ पे सारा ग्राफ भी बता देता है कितने कितने परसेंट चार्ज हुई है, कितने कितना चलाया है, कितने कितने मिनट चली है, कितने कितने टाइम पे चलाया है इसको आपने, तो पूरा ग्राफ मिल जाता है यहाँ पे हमें। अच्छा, इसको हम ज़रा उस पर जी टी ए फाइव पे चेक करते हैं कि इसकी किस ग्राफिक का किस कैसी रेजोल्यूशन पे ये चलाता है। तो ये जी टी ए फाइव यहाँ पे ऑन कर लेते हैं। तो ये इस टाइम गेम ऑन हो जाती है। ज़रा इसको ज़रा फुल स्क्रीन कर लेते हैं, आल्ट इंटर। तो अभी आइडिया हो जाएगा कि अभी कि मैं आपको सेटिंग में बताऊंगा ग्राफिक कार्ड कितने ग्राफिक कार्ड पे कितनी मेमोरी यूज़ कर रहा है, कितनी फ्री पड़ी हुई है और कैसी गेम चलती है, लैग करती है नहीं करती है, तो ये चीज़ हम चेक करेंगे। अच्छा जी, गेम स्टार्ट हो गई है और ग्राफिक्स से आइडिया हो रहा है कि इसने ग्राफिक कार्ड पे ही चलाई है, थाउजेंड एटी पिक्सल पे चल रही है गेम। तो यहाँ पे ज़रा इंटर कर देते हैं, लोडिंग हो जाती है ज़रा। हम्म, तो यहाँ से हम ज़रा इसको गेम को चलाते हैं, ड्राइव करके देखते हैं।
तो यहाँ से ड्राइव करते हैं, उल्टे हाथ से ड्राइव कर रहा हूँ, ज़रा ड्राइविंग पुट्ठी सीधी ही होगी।
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass. What I hear you.
वो फिर आगे निकल गया, शॉर्टकट मारा था मैंने। चलिए ये मैं वैसे ना हिला के दिखाता हूँ कि लैगिंग हो रही है कि नहीं। परफेक्ट गेम चल रही है, ज़ीरो लैग, बल्कि मैं तो कहता हूँ लेवल ही हो गया।
You smoke crack in peace? Homie, I'm good. I'm schooling your ass, boy.
मुझे पता था लगनी है गाड़ी। अच्छा, तो यहाँ पे मैं ना आपको इसकी सेटिंग चेक कराता हूँ, बस गेम काफ़ी है, मीन्स के आइडिया हो गया मुझे। यहाँ से हम देखते हैं कि ये किस रेजोल्यूशन पे गेम चला रहा है। सेटिंग में आके हम ग्राफिक्स में आ जाते हैं। आ, ये देख सकते हैं आप, eight G B graphic card video memory में सिर्फ टू जी बी यूज़ हो रही है और नाइनटीन ट्वेंटी मल्टीप्लाई थाउजेंड एटी पे चला रहा है इस टाइम। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पे रिफ़्रेश रेट इसका हमें मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छी मतलब इसने परफॉर्मेंस देनी है। और हीटिंग की बात की जाए तो कोई हीटिंग का इशू नहीं है, क्योंकि चार चार फैंस हैं तो उसको कूल करने में काफ़ी जो है वो मदद करते हैं इस चीज़ में। तो जी ये तो थी इसकी आज की गेम चेकिंग भी हो गई। रिव्यू ये है कि इसको मैंने यूज़ किया है, इस पर मैंने गेम्स खेल के चेक किया है, हैवी सॉफ्टवेयर्स खेल के, हैवी सॉफ्टवेयर्स चलाए हैं, Adobe Premiere Pro, three D Max type के, अडोब की पूरी फैमिली, और भी हैवी सॉफ्टवेयर थे यूनिटी थ्री डी टाइप्स के जो है वो बहुत मज़े में चले हैं, बहुत अच्छी चीज़ें चलती हैं। लैग लैग वाला सिस्टम आता ही नहीं, क्योंकि eight G B graphic card enough होता है इन चीज़ों के लिए, क्योंकि to to G B recommended इनके ग्राफिक कार्ड होते हैं। और साउंड भी इसका बहुत अच्छा है। तो इसकी मैं अगर प्राइस की बात करूँ, इसको अगर पॉइंट्स दिए जाएँ तो मैं इसको फाइव स्टार कंप्लीट दूँगा, क्योंकि बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है इसकी। हर लिहाज से देखा जाए तो हर चीज़ ही इसकी प्रीमियम में आती है। माउस पैड से लेके कीज़, एलसीडी, इसका आईपीएस डिस्प्ले, हर चीज़ जो है वो प्रीमियम क्वालिटी की इसमें बिल्ड की गई है। तो प्राइस की बात की जाए तो इसका जो न्यू है वो अभी भी अवेलेबल है। आप इंटरनेट पे जाएँ तो वेबसाइट्स पे जाके चेक कर सकते हैं। इन स्टॉक में आपको मिलेगा two two lakh seventy thousand इसकी जो है वो ओरिजिनल प्राइस है बॉक्स पैक की, एक साल local warranty plus two year international warranty. तो इस टाइम ये हमारे पास जो है वो मैक्सिमम टेन मंथ यूज़ हुआ हुआ है लैपटॉप, और इसकी जो प्राइस है वो वन लाख नाइन्टी थाउजेंड है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आप वीडियो के रिलेटेड, इस लैपटॉप के रिलेटेड या किसी भी लैपटॉप के रिलेटेड कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करें, और डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, कुछ पूछना चाहें वहाँ पे तो आप मुझसे डायरेक्ट व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।